डेट साइलेंस 2007 को डिसलाइक या लाइक करते हैं तो इस फिल्म की कहानी में जो मेरा करेक्टर होगा वो है मैरी शा का मैं एक पॉपिट शो यानि के पुतले का शो दिखाया करती थी कहानी के शुरू में हमें कपल को देखते हैं जिन में से हस्पेंड का नाम जेमी था तभी उनके घर की दर्वाजे की बेल बचती है जब जेमी जाकर देखता है तो बाहर एक बहुत बड़ा बॉक्स पड़ा था जेमी उसे अंदर ले आया था जब वो बॉक्स को खोलते हैं तो उसमें एक डॉल पपेट पुतला निकलता है एक ऐसा पुतला की आदमी शो करता हुआ खुद बोलता है पर होट नहीं लाता होट वो पपेट के हिलवाता है इसलिए उस शो को देखने वालों को ऐसा लगता था ये सब कुछ पपेट बोल रहा है अब जिमी की वाइफ ने जब उस पपेट को देखा तो वो बहुत खुश हुई जिमी तो बाहिर खाना लेने चला गया था और उसकी वाइफ अब घर पर अकेली थी वो उस पपेट को बेट पर लिटाती है पर उसका बैलन्स खराब हो रहा था इसलिए वो उसे बेट पर लिटा कर तक क्या लेने चली गई थी मगर जब वो पीछे मुर कर देखती है तो वो पपेट उसकी तरफ देख रहा था हलांकि उसने उस पपेट पुतले को चप लिटाया था तो उसका मूद दूसरी तरफ था मगर फिर भी जिमी की वाइफ इस बात को सीरियस नहीं लेती वो सफेद रंग का कपड़ा निकाल कर उस पपेट पुतले पर देकर उस कमरे से चली गई थी इसके बाद जब वो अपने कमरे में गई तो तब ही उसे एसास होता है जैसी कमरे में पपेट के लावा भी कोई है रेडियो में से अजीब अजीब आवाजे आ रही थी घरे के टिक टिक भी बंद हो जाती है साथी गैस पर जो केटल पड़ी थी जिसमें चाए बन रही थी उसकी आवास भी बंद हो गयी थी तब ही जीमी की वाईफ को किसी बच्चे के हसने की आवाज आती है जब वो उस कमरे में जाती है जहाँ पर उसने पपिट रखा हुआ था जैसे ही वो उसका कपड़ा हटाती है वो सफेज चादर उस पर लिपट गई थी किसी काली ताकत ने जीमी की वाइफ को ठाकर दर्वासे के पास पहँच दिया और जब भागने की कोशिश कर रही थी तब ही उसे अइसास होता है कि उसके पीछे कोई है कोई अन्जान ताकत उसके पाओं कमरे में खीछ लेती है हम सिर्फ जीमी की वाइफ की चीश ही सुन पाते हैं जीमी भी घर अब वापिस आ गया था वो अपनी वाइफ को अवाजे लगाता है तो वो उसे बताती है कि मैं अंदर कमरे में हूँ वो जब कमरे के तरवासे के पास चाता है जहां पर खुनी खुन था वो अपनी वाइफ को फिर से अवाज लगाता है कि तुम कहा हो फिर उसे अपनी वाइफ की यही अवाज आती है कि मैं अंदर हूँ अब जो वो सकमरे में जाता है तो वो सफेद कपड़े को उठाता है जो उसकी वाइफ ने पपिट पर डाला था वहाँ पर उसकी वाइफ की लाश थी जिसकी जुपान तक कटी हुई थी पुलिस भी आकर जिमी को गिरफ तार करके ले जाती है क्योंकि उन्हें शक्त था कि उसने अपनी वाइफ को मार दिया मगर खैर पुलिस को उसके खिलाफ कोई सबूत नहीं मिला था इसलिए जिमी को पुलिस छोड़ देती है वो अपनी वाइफ की मौत की वज़ा से बहुत परिशान था इसलिए अब वो उसी बॉक्स के चान बिन करता है जिसमें पपिट था तो उसे एक नाम लिखा हुआ मिलता है जो था महरी शाह जो के मैं हूँ और यहां से शुरू होती है मेरी कहानी जिमी ने जब मेरे बारे में पढ़ा तो उसे पता चला कि मैं उसके होम टाउन उसके शहर में ही रहती हूँ इसलिए वो जल्दी से मेरे बारे में पता करने अपने डैड के घर आ गया जो वो वहाँ पर पहुँचता है तो एक बहुती खूब सूरत लड़की तरवासा खोलती है जिसने जिमी को अपने बारे में बताया कि वो उसके डैड की दूसरी बीवी है वो अपना नाम एला बताती है दुरासल जिमी को इस बारे में कुछ भी नहीं पता था क्योंकि वो अपने डैड से कभी बात ही नहीं करता था अंदर जाकर जिमी ने जब अपने डैड को देखा तो वो वीलचियर पर बैटे हुए थे इस बारे में भी जिमी को कुछ नहीं पता था उसके डैट ने उसे बताया कि मुझे कुछ वक्त पहले हार्ट अटेक आया था लेकिन अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ और अब तो मैं गुसा भी नहीं करता तुम मेरे साथ यहाँ पर रह सकते हो जब उसने मेरे पपिट की तर्फ देखा तो उसकी आंखे हिल रही थी और बहुती खौफनाग चेहरा उसके सामने आ गया जो कि जाहिर है मेरा था जीमी बिचारा डर गया और कमरे की लाइट जला देता है फिर जब उसने देखा तो वहां से मैं जा चुकी थी अगले दिन जीमी अपनी वाइफ के फिनरल के लिए कबरिस्तान जाता है जो वो वापिस आ रहा था तो रास्ते में उसने एक बुड़ी औरत को देखा जो वो उसके पास चाने लगा तो वो बुड़ी औरत उसके सामने आ गई वो बताती है तुम्हारी वाइफ को मेरी शाने मार दिया यानि के वो मेरे बारे में बता रही थी जीमी सुनकर कहता है क्या किसने मार दिया उस ओरत ने मुझे खत्म करने का तरीका भी जीमी को बताया कि अगर वो मुझे खत्म करना चाता है तो उसे मेरे पपिट को दफना जहां पर उसने एक कबर देखी, उसने उस कबर को खोला और मेरे पपिट को दफना दिया, जो वो वापिस जाने लगा, तो उसे महसोस हुआ कि उसके आसपास जैसे कोई है, उसने गाड़ी से उतर कर जब देखा, तो उतर कोई भी नहीं था, मैं तो बस उसे डरा रही थी, ख जिमी के वाइफ के केस की चान बिन कर रहा था, उसने जिमी को बताया कि मुझे लगता है, कि ये पुतला तुम्हारी वाइफ के केस में हमारी मदद कर सकता है, क्योंकि जब तुम्हारी वाइफ का हून हुआ, तो सिर्फ यही तुम्हारे घर पर मौजूद था, लेकिन जो से देखकर डर गया, चिलाता है, वो उसकी जुबान तक कार देती है, जिस रात मेरी वाइफ का खोन हुआ, उस तीन इस पपिट को किसी ने हमारे घर पर भेजा था, तो आपको पता चल गया होगा, कि मेरी शाग कितनी खतरनाक है, वो पुलिस ओफिसर खेर मेरे पपिट क जाता है, और जिमे को अपने साथ ले गया, उसने भी जिमे को मेरे बारे में सारी कहानी बताई, तो हुआ यू था, कि कुछ वक्त पहले उनके शहर में एक बहुती शानदार थेटर खोला गया, जहाँ पर मैरी शाह, यानि कि मैं पपिट शो क्या करती थी, एक दिन जो मैं जाम लगाया, कि जो पपिट मेरा बोलता है, वो मैं खुद बोलती हूँ, मेरा पपिट पुतला नकली है, जिस पर मुझे बहुत गुसा आया, हलाकि मैंने उस बात को मजाक में उड़ा दिया, पर कुछ दिन के बाद वो बच्चा गाइब हो गया, और कही भर भी नहीं मिल उसे मेरे साथी तफना दिया जाए, वो ये भी बताता है, कि मैं भी एक पपिट बनना चाहती थी, और मेरे जिसम को मरने के बाद ऐसा ही बना दिया गया, मेरी सारी कहाने जानने के बाद जिमी तो वहां से चला गया था, पर मेरे पपिट को वहे पर छोड़ जाता है, वो मेरे पपिट को दफनाने जा ही रहा था, मुनीचे बेस्मेंट में जाता है, जहां पर मेरा पपिट उसकी तरफ ही देख रहा था, कुछ देर के बाद मेरी आत्मा भी उसके सामने आ गई, वो आत्मे बिचारा देखकर चिलाया मुझे, और जो भी चिलाएगा उसके क्योंकि मेरे बाद वहाँ पर किसी ने शो ही नहीं किया, वहाँ जाकर हर जीमी को मेरे बारे में और बात ने पता चली, कि जो बच्चा गाइब हुआ था, जिसने मेरा मजाग बनाया था, वो कोई और नहीं, बलके जीमी के दादा का भाई था, ये सब जानने के बाद, जी के बाद उसकी आत्मा वापिस आई उसने हमारी सारी फैमली को मार दिया वो जिसको भी मारती थी उसकी जुबान तक कार दिया करती थी इसलिए मैंने तुम्हें खुद से दूर कर दिया ताकि तुम इस श्राप से बच सको और जब उसने तुम्हारी बीवी को मारा तुम्हें यानि के मेरी कबर के पास चितने भी पपिट्स को दफनाया गया था वो सब निकाल दिये गए हैं उस पुलिस ओफिसर का शक जिमी पर था इसलिए वो से पकड़ने आया था जब वो जिमी को वहां से ले जा रहा था तब है यहां पर जिमी की सोतेली मॉम जिसका ना मिला था जिसको हमने कहानी के शुरू में देखा था वो जिमी को फोन पकड़ा दी है कि तुम्हारा फोन आया है फोन पर वो ही बुड़ा आदमी था जिसको कुछ देर पहले मैं मार कर आई थी पर वो मरा नहीं था वो अबे भी जिन्दा था शायद उसकी आखरी सांसे चल रही थी पर पुलिस ओफिसर भी उसके पीछे आ गया था थोड़ा सा आगे जाकर उन दोनों को हिसास हुआ कि उनके इलावा भी यहाँ पर कोई मुझूद है जिब उन्होंने अंदर जाकर देखा तो वहाँ पर मेरे सारे पपिट्स थे जिनको मैं कब्रिस्तान से निकाल कर लाई जी हाँ उन पपिट्स को मैं लाई थी मैंने उन्हें बहुती खुबसूरत तरीके से शोकेश में रख दिया था तब ही उन्होंने जीमी के दादा जी के भाई को भी देख लिया जिसको मैंने आज से सत्तर साल पहले अगवा करके पुत्ला बना गर यहां पर रखा हुआ थ उस बचे को मैंने ही पकड़ा था जिसने मेरा मज़ाग बनाया था तब ही वहाँ पर जीमी को एक कुरसी की आवाज आई उसने देखा उस कुरसी पर बहुती बड़ा पपिट पुत्ला बैठा था उसमें मेरी आत्मा थी जीमी समझ किया था वो मुझसे पूछता है कि तु तुम्हारी वाइफ मा बनने वाली थी इसलिए मैंने उसे मार दिया क्योंकि तुम अपने खांदान के आखरी आदमी हो मैं तुम्हारे सारे खांदान को खत्म कर दूँगी इतने में पुलिस आफिसर ने उस पपिट मेरे पुतले पर गोली चला दी जिसके जरीए मैं जिम इसने भी पुपिट्स थे सब जिन्दा हो गए जिमी के हाथ में जो लायल्ट एंट थी उसने मेरे पुपिट्स पर गिरा दी जिस से वो सब ही जलकर खत्म हो गए अव वो दोनों निकलना चाहते थी पर इतने में पुलिस आफीसर का पाउं फिसल जाता है और उसकी गलती से चीख निकल गई थी, फिर जो भी चिलाता है, वो मुझसे बच कहा पाता है, पुलिस आफिसर की जुबान को काट कर मैंने उसे मार दिया, जीमी बच कर जाना चाहता था, वो जानता था कि मैं हमेशा पपिट के रूप में जिन्दा रहती हूं, उसने यहां पर मेरी सारी पप पपिट को क्र खत्म कर दिया था पर मेरा एक पपिट अभी भी जिन्दा था, जो उस बुड़े आतमी की घर पर था, जिसने कॉल करें भी बताया था, कि उसे थेटर जाना चाहिये, अब जीमी जब उस बुड़े आतमी की घर जाता है तो ऊसे पता चलता है, उसकी मौत हो उसकी बीवी ने उसे बताया कि जो पपिट के बारे में तुम बात कर रहे हो, उसको तो तुम्हारे डैट लेकर गए, जीमी ये बात सुनकर हैरान हो गया था, वो कहता है मेरे डैट ऐसे कैसे आ सकते हैं, वो ठीक तरह से चल भी नहीं पाते, जीमी वापिस अपने घर आ गया वो आकर देखता है कि हर तरफंदेरा था, उसे वो पपिट मिल गया, जो मेरा आखरी पपिट था, जीमी उसे उठा लेता है, तब ही मेरी आत्मा भी वहाँ पर आ गई, जो कि एक पपिट के रूप में थी, इससे पहली मैं जीमी पर हमला करती, उसने मेरे पपिट को आग म बातें कर रही थी, वो भी एक तरीके से कि सिर्फ जीमी के डैट की फोट हिलते थे, और आवाज उसकी सोतेली मॉम की थी, जिनका ना मिला था, यहाँ पर जीमी को सारी गेम समझा गई, जब उसकी सोतेली मॉम ने उसे फोन दिया, तो फोन पर तो कोई था ही नहीं, बलकि खुद बिना होट इलाए, बुड़े आत्मी की आवास निकाल रही थी, जैसे उसने जीमी के डैट की आवास को निकाला था, तरासल जीमी की सोतेली मॉम मैं ही थी, यानि मैरी शाह मैंने मरने से पहले जो अपना आखरी पपट बनाया था, वो इतना अच्छा शानतार था, बिलकुल इनसान जैसा, और वो पपट इला का ही था, जिसको जीमी अपनी सोतेली मॉम समझ रहा था, अगले ही पल मैंने जीमी पर अपने असली रूप में आकर उस पर हमला कर दिया, मुझे देखकर डर गया, और बहुत जोर से चिलाने लगा, फिर मैंने वो किया, जो मैं इस फिल्म की कहानी यही पर खत्म हो जाती है